दोस्तों सोशल मेडिया लोगों को जानकारिया उपलब्ध कराने के अलावा आजकल अफवा फैलाने का एक माध्यम भी बन गया है बहुत सी खबरें हमें ऐसी सुनने को मिलती है जिन पर हम आसानी से विश्वास तो कर लेते हैं लेकिर उसकी सच्चाई तक हम नहीं पहुँच पाते हैं क्या वागई कुछ ऐसे नोट हैं जिन्हें पेच कर आप लाखों रुपे कमा सकते हैं आप देख रहे हैं DNP इंडिया और मैं हूँ आपके साथ सुनीता तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा साथ ही साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि समय समय पर आपको ऐसी ही अमेजिंग वीडियो मिलती रहे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और बताते हैं इस रिपोर्ट के माध्यम से आपको इसके पीछी की पूरी सच्चाई बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिने पुरानी चीजें सहच कर रखने का शौक होता है उन्ही में शामिल है पुरानी नोट या करंसी को संभाल कर रखने वाले लोग तो दोस्तों आपके लिए खुश्कबरी है कि जो नोट आज भले ही चलन में ना हो लेकिन अगर आपकी गुलक या पर्स में है तो वो आपका तगड़ा फायदा करा सकते हैं आपके घर में ऐसे पुराने नोट इधर उधर पड़े होंगे या फिर आपको रेयर करंसी रखने का शांक है तो आप इनसे मोटी कमाई कर सकते हैं इससे आप उनलाइन बेच कर बड़ी रकम पा सकते हैं दोस्तों सबसे पहली रेयर करंसी की अगर हम बात करें तो ये है एक रुपे का खास नोट जो की बाजार में 45,000 रुपे में बिक रहा है तो आईए दोस्तों जानते हैं इसके पीछे की पूरी सच चाही दोस्तों अगर आपके पास एक रुपे का ये खास पुराना नोट है तो आप घर बैठे माला माल बन सकते हैं जी हाँ दोस्तों भारत सरकार की ओर से भले ही एक रुपे का नोट अप्रचलन में नहीं है हालांकि बाजार में इसकी कीमत 1000 रुपे है ऐसा ही एक रुपे के नोटों का बंडल ऑनलाइक प्रैटफॉर्म पर 45,000 रुपे में बिक रहा है इस नोट पर वर्ष 1957 में गवर्नर बने M.H.Patail का स्टाइन किया हुआ है साथ ही इस नोट की सेरिल संख्या 1,2,3,4,5,6 है इस नोट को आप कोईन बाजार वेबसाइट पर बेच सकती है यहाँ पुराने एक रुपे के बंडल की कुल कीमत 49,999 रुपे है डिसकाउंट के बाद इसकी कीमत आपको 44,999 रुपे मिल सकती है दोस्तों दोसरी जो रेर करनसी है जिसके बारे में यह कहा जा रहा है कि इसे बेच कर आप 30,000 तक रुपे कमा सकते हैं वो है 5 रुपे का एक खास पुराना नोट तो दोस्तों आईए जानते हैं इसके बीचे की पुरी सच्चाई अगर आपके पास 5 रुपे का यह खास पुराना नोट है तो आप इसे बीच कर मोटी रुपे कमा सकते हैं पास रुपे का यह पुराना नोट आपको 1000 रुपे का फायदा करा सकता है बता दें कि इस 5 रुपे के नोट में कुछ फीचर्स होना important है तभी आपको पांच रुपे के इस नोट के बदले 30,000 तक रुपे मिल पाएंगे पांच रुपे का वो नोट जिसमें ट्रेक्टर बना हो उसके बदले आप ऑनलाइन 30,000 रुपे तक मोटी रकम कमा सकते हैं जिस नोट को रेर माना गया है दोस्तों उसमें 786 नंबर भी लिखा है भारतिय रिजर्व बैंक द्वारा जारी इस नोट को एक्स्ट्रीमली रेर माना जाता है ऐसे में अगर आपके पास भी ये नोट है तो आप भी एक के बदले 1000 कमा सकते हैं अच्छी बात ये है कि इस 5 रुपे के नोट के बदले पैसे कमाने के लिए आपको घर से बाहर जाने की जरूरत भी नहीं है ऑनलाइन ही आप इसे बेच सकते हैं coinbazar.com आपको पुराने नोट के बदले कई गुना पैसे कमाने का मौका दे रहा है दोस्तों तीसरा जो नोट है जिसको लेकर ये कहा जा रहा है कि इसे बेच कर आप 25,000 तक रुपे कमा सकते हैं वो है 10 रुपे का खास पुराना नोट तो आईए दोस्तों जानते हैं इसके पीछे का भी पूरा सच दोसो अगर आपकी पास दस रुपे का ये खास पुनाना नोट है तो आप इस से अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं हालांकि ध्यान रहे कि ऐसे वैसे किसी भी दस रुपे के नोट से ऐसा मुम्किन नहीं है इसके लिए आपको दस रुपे का एक खास नोट चाहिए कमाई करवाने वाले इस 10 रुपे के नोट पर अशोक स्तंब जरूर होना चाहिए आपको बता दें कि इस खास तरह के 10 रुपे के नोट का चलन काफी पहले हुआ करता था 1943 में बिटिश राज के समय में इस 10 रुपे के नोट को जारी किया गया था इस नोट पर भारती है CD डेश मुक के साइन है 10 रुपे के इस नोट पर एक तरफ अशोक स्तंब है तो दूसरी तरफ एक नाव बनी हुई है इसके लावा पीछे की तरफ इस नोट पर दोनों साइड में अंग्रेजी भाशा में 10 रुपे इस लिखा हुआ है तभी इस नोट के बदले में 20 से 25 हजार तक रुपे मिल सकते हैं यानि अगर आपके पास ये तीनों ही नोट हैं तो आप आसानी से 1 लाख तक रुपे कमा सखेंगे दोस्तों दो रुपे, पांच रुपे और दस रुपे के नोट के अलावा अगर आपके पास ये दो रुपे का सिक्का भी है तो भी आप लाखों में कमाई कर सकते हैं आईए दोस्तों जानते हैं इसके पीछे की पूरी सचाई दोसरे आपके गुलत में 2 रुपे के कई सिक्के पड़े हैं तो देखिए कि उनमें से कौन सा सिक्का 1994, 1995, 1997 और 2000 सिरीज का बना है अगर आपके पास ऐसा कोई सिक्का है तो आपको फटाफट 5 लाख रुपे तक मिल जाएंगे दरसर इन सिक्कों की मांग बहुत जादा है जब आप उनलाइन इसे बेचेंगे तो खरेदार से कीमत को लेकर बात तैगर ले इन सिक्कों को पाने के लिए लोग लाखों रुपे देने को तयार हैं बताने कि देश में 2 रुपे का सिक्का पहली बार साल 1982 में आया था इस पुराने 2 रुपे के सिक्के को कुप्रो निकल मैटल ने बनाया था इसके अलावा 1918 में बने एक रुपे के सिक्के की कीमत 9 लाख रुपे है इस पर जॉर्ज पंचम की तस्वीर होनी चाहिए तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज हमने बताया कि 1, 2, 5 या 10 रुपे के कुछ खास नोट है जिन्हें बेच कर आप मोटी कमाई कर सकते हैं लेकिन ये कुछ खास तरह की नोट है और इन्हें बेचने के लिए इनमें कुछ important features भी होना अनिवार है तब ही आप इनसे मोटी कमाई कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये हमारा वीडियो हमें comment section में जरूर बताईएगा ताकि समय समय पर हम आप के लिए ऐसी amazing videos लाते रहें